स्टूडेंट्स वेलकम. आज की वीडियो में हम बात करेंगे मौखिक अभिव्यक्ति या मौखिक जो कौशल है उसका क्या महत्व है। मानव एक सामाजिक प्राणी है, वह मौखिक अभिव्यक्ति के बिना अपनी सामाजिक आदान प्रदान संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकता, इसलिए उसका जो मौखिक कौशल है वो अच्छे ढंग से विकसित होना चाहिए। बालक जन्म उपरांत अपने मुख से ध्वनि का उच्चारण करता है, मीन्स कुछ ना कुछ आवाज़ें निकालता है, ध्वनियाँ निकालता है। यह गुण उसके लिए मौखिक अभिव्यक्ति का आधार बनता है। इसी आधार पर उसे सरलतापूर्वक बोलना सिखाया जा सकता है। जैसे कि बच्चा पा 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 करता है तो हम उसे पापा बोलना सिखाते हैं, बा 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 करता है तो उसे बाबा। आगे मौखिक अभिव्यक्ति के माध्यम से अशिक्षित व्यक्ति भी अपने मनोभावों को व्यक्त कर सकता है। अगर कोई व्यक्ति पढ़ा लिखा नहीं भी है तो भी अपने विचारों को वो दूसरों के सामने रख सकता है। मौखिक भाषा के प्रयोग से हम अपने भावों को सहजतापूर्वक प्रकट कर सकते हैं, क्योंकि लिखने में टाइम लगेगा और अगर हमने मौखिक रूप से अपने विचारों को दूसरों के सामने प्रकट कर सकते हैं तो हम सहजतापूर्वक प्रकट कर सकते हैं। भाषण कौशल में दक्ष व्यक्ति आत्मविश्वास से परिपूर्ण होता है। वह अपनी वाणी के बल द्वारा श्रोताओं को मंत्रमुग्ध करने में पूर्णतः सक्षम होता है। अगर हमने अपने विचारों को दूसरों के सामने रखना है तो हमारे पास क्या होना चाहिए? मौखिक कौशल होना चाहिए कि हम अपने विचारों को अच्छे ढंग से पर्याप्त रूप से दूसरों के सामने प्रकट कर सकें। और जो हमारी वाणी है वो कैसी होनी चाहिए? मधुर होनी चाहिए, तो हम जो श्रोताओं को हम कील सकते हैं। आगे है, मौखिक अभिव्यक्ति के माध्यम से मनुष्य एक श्रेष्ठ संगठनकर्ता एवं सफल नेता बन सकता है। अगर किसी व्यक्ति के पास मौखिक कौशल है तो वो एक सफल नेता बन सकता है, जिसके कुशल भाषणकर्ता होने के कारण जो जनता नेतृत्व की बागडोर है उसको जो जनता है वो दे देती है। आप देखते हो कि जब इलेक्शन होती हैं तो नेता आते हैं, अलग-अलग पार्टी से संबंधित होते हैं, तो वो क्या करते हैं, अपनी अपनी मीठी वाणी से, मधुरता से वो लोगों से जो लोगों से क्या अपनी वोटें बटोरते हैं और जिसकी बातें लोगों को अच्छी लगती है वो वोटें ले जाता है। आगे है, मनुष्य का व्यक्तिगत, पारिवारिक, सामाजिक, धार्मिक, सांस्कृतिक एवं राजनीतिक पक्ष मौखिक भाषा पर आधारित है। देखो, हम परिवार में रहते हैं, समाज में रहते हैं, धार्मिक स्थानों पर जाते हैं, हम अपनी संस्कृति के हिसाब से जो घर में कोई ना कोई फंक्शन वगैरह रखते हैं। हम राजनीतिक जो जब चुनाव होते हैं तब लोग वहाँ पे इकट्ठे होते हैं, तब भी जाते हैं, तो वहाँ पे क्या काम आता है? सिर्फ मौखिक भाषा।
अगर दो व्यक्ति आपस में एक दूसरे से बात कर रहे हैं तो भी जो मौखिक भाषा है उस पर ही सारा कुछ आश्रित है, निर्भर है। उसके दिन प्रतिदिन के कार्यकलाप मौखिक अभिव्यक्ति के अभाव से संभव नहीं हो सकते। अगर देखो किसी व्यक्ति का जो मौखिक भाषा वाला कौशल है वो उसमें विकसित नहीं हुआ तो जो उसके रोजाना के काम हैं वो भी वो अच्छे ढंग से नहीं कर पाएगा। मौखिक अभिव्यक्ति बालक के आत्मविश्वास में वृद्धि करके उसके व्यक्तित्व को विकसित करने में सहायता करती है। मतलब जो मौखिक अभिव्यक्ति है, मौखिक कौशल है, वो बच्चे में आत्मविश्वास को भी बढ़ाता है। मौखिक भाषा की दृष्टि से पिछड़ जाने पर बालक पढ़ाई लिखाई में अच्छा प्रदर्शन करने पर भी पीछे रह जाता है, क्योंकि बच्चा अपने विचारों को फिर अच्छे ढंग से दूसरों के सामने प्रकट नहीं कर पाता। साक्षात्कार के समय उसे विशेष जो कठिनाई है उसका सामना भी करना पड़ता है। आगे मौखिक अभिव्यक्ति के माध्यम से छात्र शिक्षक से प्रश्न पूछकर अपनी जिज्ञासा को शांत करता है और उसमें आत्मविश्वास की वृद्धि होती है। हम जब बच्चे होते हैं जिनको और जानने की जिज्ञासा होती है, तो अगर उनका जो मौखिक कौशल है वो विकसित हुआ होगा तभी वो कोई ना कोई प्रश्न अपने शिक्षक से पूछेंगे, और जब वो अपने शिक्षक से प्रश्न पूछेंगे तो उनमें आत्मविश्वास आएगा और उनकी जो जिज्ञासा है वो भी शांत हो जाएगी। मौखिक अभिव्यक्ति से संबंधों में निकटता, भाव प्रवणता तथा प्रगाढ़ता का समावेश होता है। मीन्स जो संबंध हैं उनमें निकटता आती है और हम अपने भावों को दूसरों के सामने अच्छे ढंग से प्रकट कर सकते हैं और जो संबंध है वो भी गहरे होते हैं। अगर हम किसी एक दूसरे को, हमारे पास कोई बैठे हैं, हम उनके साथ बात नहीं करेंगे तो हम क्या संबंध बनाएंगे, क्या निकटता आएगी। आगे मौखिक अभिव्यक्ति भाव प्रदर्शन का सजीव माध्यम है। अगर हम मौखिक रूप से एक दूसरे के सामने अपने विचार रख रहे हैं तो ये क्या है, एक सजीव माध्यम है। मौखिक अभिव्यक्ति में पारंगत बालक कुशल वक्ता बनकर समाज में सम्मान प्राप्त करते हैं, क्योंकि जब बच्चा अच्छे ढंग से बोल पाता है तो वो एक कुशल वक्ता बनकर समाज में देखो कोई सोशल वर्कर भी बन सकता है, समाज सुधारक बन सकता है, नेता बन सकता है, लोगों को गाइड कर सकता है। आगे कक्षा कक्ष में शिक्षण का प्रमुख भाग मौखिक भाषा है। जब देखो शिक्षक क्लास में पढ़ाता है तो जो प्रमुख भाग उसमें हम कौन सा यूज़ करते हैं, मौखिक। हम ज़्यादातर बोलकर ही पढ़ाते हैं। लेखक की अपेक्षा वक्ता लोगों का ध्यान आकर्षित करने में अधिक सक्षम होता है। अगर देखो हम लिखते हैं तो किताब कोई पढ़ता नहीं पढ़ता, हमने जो भी विचार किताब पे लिखे हैं, कोई हम डायरी पे लिखते हैं तो उनको कोई पढ़ेगा कोई नहीं पढ़ेगा, मगर जब हम बोलते हैं तो कितने लोग सुनेंगे, तो हम उनका जो ध्यान है आकर्षित कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.